नमस्कार मित्रों, आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि 12 January 2021 का दिन Tula rashi वालों के लिए कैसा बीतेगा। आज के दिन आपके जीवन में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय हनुमान कमेंट कर दें। इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका है, जिस टोटके को अगर आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा।
मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके दाम्पत्य जीवन के बारे में। दोस्तों, दाम्पत्य जीवन के दृष्टिकोण से आपका समय बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा। आज के दिन आपके दाम्पत्य जीवन में आपके जीवन साथी का साथ, आपके जीवन साथी का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। आपके जीवन साथी के साथ उनके सपोर्ट के कारण आपका दाम्पत्य जीवन बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा। लेकिन अगर आपके स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य से बहुत ज़्यादा नीचे है। दोस्तों, आज के दिन अपने सेहत के मामलों में आपको सावधानी बरतना होगा, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं, अपने सेहत के मामलों में अगर आप लापरवाही करते हैं तो आपको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। तो आज के दिन इन मामलों में आपको सावधानी बरतना होगा, क्योंकि यह आपके आने वाले समय के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण और आवश्यक है। लेकिन अगर आपके धन संपत्ति की बात करें तो पैसों के दृष्टिकोण से भी आपका समय आपका साथ नहीं देगा। आज के दिन अपने फिजूल खर्ची पे, अपने फालतू के खर्चों पे आपको ध्यान देना होगा, आपको कंट्रोल करना होगा, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं, धन संपत्ति के मामलों में अगर आप लापरवाही करते हैं तो आज के दिन आपको आर्थिक परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। तो यही था आज के दिन का Rashifal.
तो इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस टोटके को आजमाने के बाद आपका समय बेहतर और शानदार होगा। दोस्तों, टोटका बहुत ही ज़्यादा सामान्य है। आज के दिन अपने समय को बेहतर बनाने के लिए आपको एक मंत्र है, उस मंत्र का जप करना होगा। वो मंत्र है ओम नमः शिवाय। इस मंत्र का जप अगर आप करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा। तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे हरे हरे महादेव कमेंट कर दें। धन्यवाद।